कोरोना काल में शाज़ापूर जिले के ग्रामिन श्रीत्रों के समस्याओं को ज़ानने के लिए किये गए अभीनाव नवाच्वार के लिए शाज़ापूर कलेक्टर दिनेश जहन को स्कॉज सिल्वर अवार्ड प्राप्त हुआ है गौरतरम है कि कलेक्टर ने कोरोना काल में वीडियो कॉन्फरेंसिंग की मदद से जन सुनवाई शुरू की है बता दे कि कोरोना वाइरस कोवीड नाइंटीन के संक्रमट काल में ग्रामीनों की समस्या सुनने के लिए कलेक्टर शौजपूर दिनेश ज्यान ने अभीनाव नवाचार करते वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से जन सुनवाई शुरू की इस नवाचार के करन करेक्टर ने जिले के लगभट 246 ग्राम पंचायतों के सरपंच सहीद ग्रामिन जनों से संपर कर उनकी समस्या जानी और यतोचित नराकरन भी किया इस नवाचार को लेकर कलेक्टर दिनेश ज्यान को सिल्वर स्कॉच अवाउट प्राप्ध हुआ तहत बुद्वार को काला पीपल तैसील की ग्राम पंचायत निपानिया हसामुदीन के सरपंच सजी वग्रामिनों से चर्चा की वगाओं की समस्या चानी अधुद्वाद लोगने वाण विभाद पी चीज जो भी समय से उसको सुना जाता है उसका तत्काल नेरा करन किया जाता है आज हमारे ग्राम पंचायत के दौरा क्लेक्टर मोदर से बात की गई जिसमें हमारे गाहों में पाली की समस्या है और उसके बात में जो अपना धाब विकासकारों पर चर्टा की गए जिसका क्लेक्टर मोजे ने बोला है कि यह काम जल्दी निप्टा दी जाए यह नवाचार जो पहले यह बहुत अच्छी पहले इससे बात्चित करने के दोरां सब्सक्राइब को दता सभी पंचातों कि गाउं में विकासकारी होंगे क्योंकि सीधे हम क्लेक्टर मोजे से बात करते हैं जिससे वो अधिकारे को तुरंत आदेशित करते हैं उन सभी कारे की जाते हैं जिससे उनको देश का एक आवर्ड मिला है जिसको स्वाच आवर्ड बोलते हैं उनसे उनको नवाज लाए है वो यह पहल बहुत अच्छी है जिससे ग काला पीपल से संदीप गैलोथ के रिपोर्ट